हेलो दोस्तों, आपका इस सेशन में स्वागत है आज का हमारा सेशन होने वाला है थोड़ा अलग लेकिन मज़ेदार मज़ेदार इसलिए क्योंकि हमने इसमें मैतमेटिक्स के कुछ ऐसे प्रशने लिए हैं जो देखने में तो काफी सीधे लगते हैं लेकिन जब हम उन्हें सॉल करने जाएंगे तो वो थोड़े से तेड़े होंगे वैसे ये सारे प्रशन एक तीसरी या चौती कक्षा का विद्यार्थी आराम से कर सकता है लेकिन कभी-कभी बड़ी उम्र के लोग भी ऐसे प्रशनों का गलत जवाब दे देते हैं या कन्फ्यूज हो जाते हैं तो चलिए देखते हैं वो प्रशन क्या है सबसे पहला प्रशन है कौन किस से बड़ा अगर A B से बड़ा है तो क्या 1 by A भी 1 by B से बड़ा होगा या छोटा होगा इस प्रशन का जवाब देने के लिए आपके पास केवल 5 सेकेंड है और आपका समय शुरू होता है अब और इस प्रशन का सही जवाब है ओप्शन B दोस्तों एक बात का ध्यान रखिए कि दो संख्याओं के रेसिप्रोकल लेने से उनके बीच का संबंध बदल जाता है जैसे कि अगर 5 चार से बड़ा है तो 1 by 5 will be less than 1 by 4 ठीक है तो चलिए इसी प्रशन में थोड़ा सा बदला उलाते है अगर A B से बड़ा है तो क्या माइनस A भी माइनस B से बड़ा होगा या छोटा होगा यह तो काफी आसान है इसमें 5 सेकंड भी नहीं लगने चाहिए और इसका सही जवाब है option B धनात्मक संख्या जितनी बड़ी होती है धनात्मक संख्या उतनी ही छोटी आप 5 और 4 वाला एक्जेम्पल फिर से देख लें अगर 5 4 से बड़ा है तो माइनस 5 माइनस 4 से छोटा होगा राइट? अगर आप इस चीज़ को समझ चुके हैं तो अगला प्रशन आपके लिए आसान होना चाहिए अगर A B से बड़ा है तो क्या माइनस 1 बाइ A B माइनस 1 बाइ B से बड़ा होगा या छोटा होगा? अप्शन A या अप्शन B? इसका जवाब है अप्शन A सीधी सी बात है अगर A B से बड़ा है तो रेसिप्रोकल लेने से उनका रिलिशन चेंज होगा मतलब 1 बाइ A अब छोटा होगा 1 बाइ B से और जब उनकी आगे माइनस लगाएंगे तो वह संबंध फिर से बदलेगा और अब हो जाएगा माइनस 1 बाइ A is greater than माइनस 1 बाइ B राइट? तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले simple question की ओर जब मैं 10 साल का था तो मेरी बहन की उम्र मेरी उम्र की आधी थी आज मैं 30 साल का हूँ तो मेरी बहन की उम्र कितनी होगी? 15 साल? 5 साल? 25 साल? या 60 साल? और यहाँ पर होता है आपका समय समाव इसका सही जवाब है option C जब मैं 10 साल का था तो वह 5 साल की थी 20 साल बाद मैं 30 साल का हुआ और वह 25 साल की simple मुझे उम्मीद है कि अब तक के प्रशनों का आपने सही जवाब दिया होगा लेकिन अगले प्रशनों में भी ऐसा होगा ज़रूरी नहीं है तो चलिए देखते हैं अगला प्रशन मैंने एक पेंसिल 10 रुपए में खरीदी और 11 रुपए में बेच दी तो मुझे कितने परसेंट का प्रॉफिट या लॉस हुआ option A 10% से कम option B 10% से ज़ादा या option C 10% यह तो काफी simple है and the right answer is 10% का प्रॉफिट very simple तो चलिए इसे simple से difficult बनाते हैं अगर मैं पेंसिल 11 रुपए में खरीद कर 10 रुपए में बेच दूँ तो मुझे कितने परसेंट का profit या लॉस होगा सबसे पहले तो इस case में profit नहीं होगा क्योंकि अपकी बार हम जादा पैसे में पेंसिल खरीद कर कम पैसे में बेच रहे हैं और एक और बात loss होगा 10% से कम का क्योंकि एक रुपए दस रुपए का 10% होता है लेकिन 11 रुपए का 10% से कम होगा इसलिए सही उत्तर है 10% से कम का loss तो दोस्तों आपको यह प्रशन कैसे लग रहे हैं है ना simple क्या आप एक और question solve करना चाहेंगे तो अगला question है 864 को 8 से divide करेंगे तो कितना मिलेगा 8 1s आ 8 and 8 8s आ 64 और हमें उत्तर मिला 18 Is it the right answer? Um, no The right answer is 1 0 8 0 is very important Okay friends, आज के session में बस इतना ही अगर आप इस टाइब के और भी question solve करना चाहते हैं तो हमें comment box में जरूर लिखें इस वीडियो को like और share करके हमें बताईए कि आपको यह वीडियो कितना अच्छा लगा बेल आइकन दबाएं और अगले वीडियो की जानकारी हासिल करें तो मिलते हैं अंगले session में अब की बार पूरी तैयारी के साथ